Ek adhuri yatra। नर्मदा की पूरी परिक्रमा कर चुका था। दोनों तट मिलाकर कोई पौने तीन हज़ार किलोमीटर पैदल चल चुका था। यात्रा वृत्तांत की दो पुस्तकें लिख चुका था, हिंदी और गुजराती दोनों में। मैंने अपना काम पूरा कर लिया था और हाँ, बुढ़ापे में भीतर तक धंस भी चुका था। एक भले आदमी की तरह अब मुझे चुपचाप घर बैठना चाहिए। चार बरस तक बैठा भी, लेकिन आयु के पचहत्तरवें वर्ष में प्रवेश करने के साथ ही मेरा पुराना पदयात्रा प्रेम भड़क उठा। बुढ़ापे को परे धकेलते हुए मैंने नर्मदा की पदयात्राएँ दोबारा शुरू कर दी। सच तो ये है कि मैं नर्मदा सौंदर्य के घेरे से बाहर निकलना ही नहीं चाहता। जहाज़ के पंछी की तरह बार बार वहीं लौट जाना चाहता हूँ। क्या करूँ? मुझे और कुछ आता ही नहीं। नर्मदा की पहली परिक्रमा के दौरान मंडला के निकट नर्मदा की सहायक नदी बुढ़नेर को देखकर मन प्रसन्नता से भर उठा था। सोचा इतनी सुंदर नदी और नाम बुढ़नेर, इसका नाम तो युवनेर होना चाहिए था। मैं, पत्नी कांता, फोटोग्राफर कांति सोलंकी, रुद्र, मारुत, गरीबा और कमलेश सहित निकलना तो चाहता था 20 मार्च 2006 को, लेकिन निकल पाया 20 अप्रैल को। स्नेही जनों ने कहा कि गर्मी बहुत बढ़ गई है, ना जाएँ तो ही अच्छा। मैंने उन्हें आश्वस्त किया कि बुढ़नेर के उद्गम से अमरकंटक अधिक दूर नहीं, वहाँ उतनी गर्मी नहीं पड़ती, फिर वहाँ घना शाल वन भी है, चिंता की कोई बात नहीं। डिंडौरी होते हुए शाम तक चाड़ा पहुँच गए। बैंगाचक का ये प्रमुख गाँव है। रात यहीं रहे। ठिठुरने वाली रात थी। लोगों को चाहिए था कि हमें गर्मी से नहीं, ठंड से डराते। दूसरे दिन सवेरे हाड़ पथरा गए। बुढ़नेर का उद्गम इसी गाँव के पास है। पेड़ पौधों से रहित एक पठार पर स्थित उस अलग थलग से गाँव में एक बैगा के घर गए। घर का आँगन सलीके से झाड़ा बुहारा हुआ था और मुर्गियाँ बड़े आराम से घूम रही थीं। आँगन में आठ दस स्त्री पुरुष बैठे थे। एक दरवाजे के पास एक युवती खड़ी थी। उसकी गोद में उसका बच्चा था। हम लोग उससे बातें करना चाहते थे, उसकी हँसी सुनना चाहते थे, लेकिन हम लोगों को देखकर उसका बच्चा बेहद डर गया था और ज़ोर ज़ोर से रो रहा था, इसलिए अधिक बातें न हो सकी। यहाँ से कंधे तक ऊँची झाड़ियों में से होते हुए नीचे उतरे। खेत जैसे जिस उथले तालाब से हमने बुढ़नेर को निकलते देखा था, वहाँ कुछ नहीं थी, सूखी धरती थी। लगता है बुढ़नेर दरवाज़ा बंद करके उस पर ताला लगाकर कहीं चल दी है। वैसे मैं कहना तो चाहता था, लगता है घोड़ा अस्तबल से भाग गया है, लेकिन सुरुचि संपन्न लोगों को ये उपमा भदेस लगेगी, इसलिए नहीं कही। यहाँ से एक सूखी नाली शुरू होती थी। हम इसी सूखी बुढ़नेर के साथ साथ चले। कोई आधा किलोमीटर बाद बुढ़नेर में पानी दिखाई दिया। उसका उद्गम आधा किलोमीटर नीचे खिसक आया था। ज्यों ज्यों गर्मी बढ़ेगी, वह और नीचे खिसकता चला जाएगा। छोटी छोटी नदियों के ऐसे ही उड़न छू उद्गम होते हैं। हमने यहीं लोटे से स्नान किया।
यही एक बाबा की कुटी है। वे हमें पहचान गए, बहुत खुश हुए। उनकी खुशी का एक कारण और है। उनकी बकरी ने आज ही दो मेमनों को जन्म दिया है। उनके पास एक गाय भी है। इस निर्जन स्थान में वे अकेले रहते हैं। ये पशु ही उनके संगी साथी हैं। आज शुक्रवार है और शुक्रवार के दिन चाणा में साप्ताहिक बाज़ार भरता है। बैगा स्त्री पुरुष या तो कुछ खरीदने या कुछ बेचने वहीं जा रहे हैं। हमें भी वापस चाणा जाना होगा, क्योंकि बुढ़नेर चाणा से होकर बहती है। एक लड़का बहगी में बोझा लादे जा रहा था। बीच बीच में सुस्ताने के लिए बहगी नीचे रख देता था। कांति भाई ने कहा, लाओ, थोड़ी देर के लिए इसे मैं उठाता हूँ, ताकि तुम्हें थोड़ा आराम मिले। जब उठाने लगे तो वह उनसे उठी ही नहीं। फिर भी पूरी ताकत लगाकर उठा तो ली, पर दो कदम में ही लड़खड़ाने लगे। देर तक उठाते तो कांति भाई को उसी बहगी में बिठाकर अस्पताल ले जाना पड़ता। बैगा दुबले पतले होते हैं, पर मज़बूत कद काठी के होते हैं और बड़े परिश्रमी भी। चाणा बाज़ार में आसपास से आए कई बैगा स्त्री पुरुष दिखाई दिए। कांति भाई को फोटोग्राफी के लिए पर्याप्त सामग्री मिली। वे कैमरे के कलाकार हैं। सपाट से दृश्य में भी सौंदर्य ढूंढ लेते हैं। इस अंचल की हमारी हर पदयात्रा में साथ चलने वाले फगनू दादा मंडला से सीधे चाणा आ गए हैं। वे गूंड हैं, अर्ध संन्यासी हैं और नंगे पाँव चलते हैं। मुँह में एक भी दांत नहीं, पर हर चीज़ खा लेते हैं। चीज़ कड़ी हुई तो उनका खल बट्टा हाजिर है। गिलास की खल, लाठी का बट्टा, उनके साथ एक ही गड़बड़ है। आधा राशन अकेले डकार जाते हैं, पर इतने प्यारे हैं कि उनके बगैर हम जा ही नहीं सकते। रात को पंचायत भवन में सोए। मुँह अधेरे उठकर बाहर आया तो सामने शाल के विशाल वृक्ष। मैं मुग्ध भाव से इन्हें निहार रहा था, तभी एक कोयल कूकने लगी। कुहू कुहू, किसी ने जवाब नहीं दिया तो विलंबित से द्रुत में आ गई। फिर भी कोई जवाब नहीं। लगता है वह निपट एकाकी है, उसका कोई संगी साथी नहीं। अथवा यह भी हो सकता है कि वह इस अंचल की सर्वश्रेष्ठ गायिका हो और बाकी सभी कोयलें सांस थाम कर सुन रही हूँ। मैंने भी यही किया। आनंद से सुनता रहा और जब उसका गान समाप्त हुआ, तब साधु साधु बोलकर उसकी प्रशंसा भी की। मैं यहाँ के अक्षय अनछुए एकांत पर मुग्ध हूँ। कांता शाल के वृक्षों के फूलों की महक पर मुग्ध है। जब हवा चलती है तो ये फूल हम पर झरते हैं। हम लोग शाल के वृक्षों के बीच से जा रहे थे। पहाड़ी चढ़ाई शुरू हो गई। पेड़ों में नए पत्ते हैं। ज़मीन पर सूखे पत्तों का मोटा गलीचा बिछा है। एक तो यहाँ पगडंडी वैसे ही नहीं है। जो थोड़ी बहुत है, वो इन पत्तों से ढकी होने के कारण दिखाई नहीं देती। नीचे के गोल मटोल पत्थर भी नज़र नहीं आते। इसी में एक जगह मेरा पैर फिसला और धम्म से गिरा। ऐसा गिरा कि उठते ही नहीं बना।
साथियों ने हाथ पकड़कर उठाया, लेकिन खड़े होते न बना तो फिर पाँव पकड़कर बैठ गया। शायद इसे ही धोबी पछाड़ कहते हैं। चाहे मोच हो, चाहे हड्डी तड़की हो, इस बियाबान से तो बाहर निकलना ही होगा। चलने के सिवा कोई चारा न था। साथियों ने हिम्मत बंधाई तो लाठी के सहारे उठा। किसी तरह कांखते कराहते लाठी के सहारे आहिस्ता आहिस्ता चला। थोड़ी ही देर में समझ आ गया कि दूर तक नहीं चल सकता। अगले पड़ाव तक तो जा ही नहीं सकता। रुद्र ने कहा, आप जरा भी चिंता ना करें, मैं आपको अपनी पीठ पर लाद कर ले चलूँगा। जहाँ पथ दुर्गम होता, अस्सी किलो का रुद्र मुझे खिलौने की तरह उठा लेता, चाहे जितना हल्का फुल्का क्यों ना हो, किसी पर लदना है बड़े शर्म की बात। एक डेढ़ किलोमीटर बाद हम जंगल से बाहर आ गए। वन विभाग की कच्ची सड़क मिल गई, बुढ़नेर भी मिल गई। चाणा से यह सड़क प्रायः बुढ़नेर के संग संग कभी इस तट से तो कभी उस तट से होती हुई डगौना तक जाती है। इस पर रेत ढोने वाले इक्का दुक्का ट्रक निकलते थे। एक ट्रक में बैठकर हम लोग डगौना आ गए। डगौना की एकमात्र कुटी सामने तट पर है। परिक्रमा तो भंग हो ही गई थी। बुढ़नेर पार करके सामने तट पर चले गए। साध्वी हमें तुरंत पहचान गई, बहुत खुश हुई। पिछली यात्रा में उन्होंने रुकने का बड़ा आग्रह किया था। भाग्य हमें पुनः यहाँ ले आया था। इस बार तो रुकने के लिए ही आए हैं। रात को कांता ने पैर की सिकाई की, नमक और हल्दी का लेप लगाया तो सुबह आराम लगा। बुढ़नेर बिल्कुल पास है, नहाए बगैर रहा न गया। डगौना में बुढ़नेर बहुत सुंदर है। यहाँ वह चट्टानों की खोखल में छिप गई है, इसलिए उसका सौंदर्य ढका मुंदा सौंदर्य है। ऊपर से बिल्कुल साधारण, लेकिन नीचे झाँक कर देखो तो अद्भुत। चट्टानों को तराश कर अजीबोगरीब कंदराएँ बनाई हैं। उसका प्रवाह जटिल और घुमावदार है और थोड़ी थोड़ी दूर पर तीन या चार प्रपात भी हैं। साध्वी ने कहा, आप इसे एक डग में पार कर लें, इसीलिए डगौना। लेकिन गहरी इतनी कि चार खाटों की रस्सी डाली गई, फिर भी थाह न मिली। नाम नदी के मिजाज के अनुरूप ही है। इस सुंदर स्थान को टूरिस्ट स्पॉट के रूप में विकसित किया जा सकता है, लेकिन तब इसका विलक्षण और नाजुक वातावरण सुरक्षित नहीं रह पाएगा। क्या ऐसा नहीं हो सकता कि सैलानी यहाँ आए भी और यहाँ का सौंदर्य भी अविकृत रहे? यात्रा अधूरी छोड़कर घर जाने के सिवा कोई चारा न था।